नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्य आप लोगों का स्वागत करता हूं एक और नई वीडियो के अंदर। गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Kia Carens के बारे में, और Kia Carens एक के नहीं दो के बारे में बात करेंगे। एक तो है अपनी प्रीमियम और दूसरी है अपनी प्रेस्टीज। अब ये दो वेरिएंट ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा डिमांडेड हैं, बहुत ही ज़्यादा, मतलब क्या कहूँ, वेटिंग ने तो हद पार कर दी है भाई। डेढ़ साल की वेटिंग है दोनों वेरिएंट के ऊपर भाई, मतलब क्या बताऊँ बस। तो इस वीडियो में हम इन इन दोनों वेरिएंट को ही देखने वाले हैं, कंपेयर करने वाले हैं, रिव्यू करने वाले हैं भाई क्या है इस वेरिएंट में, क्या है इस वेरिएंट में, क्या एक्स्ट्रा मिलता है, वो सब आपको पता लग जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, और चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। गाइस जब आप करते हैं सब्सक्राइब बहुत अच्छा लगता है और अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करने का मन करता है। तो गाइस आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बात कर लेते हैं Kia प्रीमियम की। तो प्रीमियम का लुक आप देख सकते हैं कुछ इस तरह मिलने वाला है। फ्रंट से यार दोनों ही गाड़ियां बिल्कुल सेम लगती है, कोई ऐसा डिफरेंस नहीं लगता। अब हाँ, डिफरेंस क्या है मैं बता देता हूँ। सबसे पहला डिफरेंस हो गया भैया रूफ रेल। इस गाड़ी के अंदर रूफ रेल नहीं आएंगी, बट प्रेस्टीज के अंदर आपको रूफ रेल मिल जाती हैं। अब एक और ये एक डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस की बात करते हैं, इस वेरिएंट के अंदर प्रीमियम के अंदर आपको वाइट और सिल्वर कलर मिलता है, बट वहीं प्रेस्टीज के अंदर आपको ये वाला कलर, ये ग्रे कलर है, ये कलर आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं, जैसे कि आप इसके अंदर देख सकते हो फ्रंट पार्किंग सेंसर इसके अंदर दिख रहे हैं, बट वहीं प्रीमियम के अंदर आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स नहीं मिलेंगे। तो ये एक डिफरेंस हो गया। अब बात कर लेते हैं जैसे कि साइड की, तो साइड में सबसे बड़ा डिफरेंस आपको दिख रहा होगा ये इंडिकेटर जो कि फेंडर पे मिलता है प्रीमियम के अंदर, बट प्रेस्टीज के अंदर फेंडर पे ना मिलके आपको मिरर के ऊपर मिलता है। और ये एल ई डी इंडिकेटर है और ये वाला अपना हेलोजन इंडिकेटर है। ये बहुत बड़ा डिफरेंस आपको मिल जाता है। तो साइड में सबसे बड़ा डिफरेंस यही हो गया। बट अब वैसे आप कोई डिफरेंस नहीं पहचान पाओगे फिर साइड से। ये भी मैं एक्सटर्नल आपको डिफरेंस दिखा रहा हूँ, इंटीरियर भी देखेंगे, इंटीरियर में क्या डिफरेंस आ गया। अब बात कर लेते हैं रियर लुक की। तो रियर लुक के अंदर सबसे बड़ा डिफरेंस हो गया, जैसे इसके अंदर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, रियर कैमरा मिल जाता है इसके अंदर यहाँ पर, और यहाँ पर आपको ये सिल्वर फिनिश मिल जाता है इसके अंदर। ये प्रेस्टीज के अंदर मैं दिखा रहा हूँ, बट वहीं प्रीमियम के अंदर आपको शार्क फिन एंटीना नहीं मिलता, कैमरा भी नहीं मिलता, यहाँ पर कोई कैमरा नहीं मिलेगा, और ये ब्लैक फिनिश हो जाता है। ये सबसे बड़ा डिफरेंस हो गया दोनों के रियर प्रोफाइल के अंदर। आप देख भी सकते हैं, आपको दिख रहा होगा अपनी स्क्रीन पर। अब बात कर लेते हैं इंटीरियर की। गाइस इंटीरियर में क्या डिफरेंस होने वाला है, तो इंटीरियर में डिफरेंस ये रहेगा, आप देख सकते हैं दोनों गाड़ियां आपको इसके अंदर सिस्टम नहीं मिलता, सबसे बड़ी बात, टच स्क्रीन मिल जाता है आपको प्रेस्टीज के अंदर। सिस्टम तो छोड़ो, टच स्क्रीन मिल गया एट इंच का इसके अंदर, जिसके अंदर Android Auto, Apple CarPlay wirelessly आप कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरा डिफरेंस हो गया इसके अंदर अपना, जैसे ये सनग्लास होल्डर इसके अंदर मिल जाता है आपको, बट वहीं आपको सनग्लास होल्डर नहीं मिलेगा, अभी दिखा देता हूँ। और लाइट्स का डिफरेंस हो गया, आपको कुछ इस तरह लाइट्स मिल जाती है, केबिन लाइट इसके अंदर। अब देखते हैं प्रीमियम के अंदर, तो प्रीमियम के अंदर देखो ये लाइट मिलेगी आपको, दो लाइट नहीं मिलेगी और सनग्लास होल्डर इसके अंदर मिसिंग रहेगा। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस हो गया। दूसरे डिफरेंस की बात कर लेते हैं इसके अंदर, जैसे कि चाबी की यार, तो कीज़ हैं, कीज़ देख सकते हो दोनों की हैं। ये प्रीमियम की की है और ये है अपना प्रेस्टीज की की। तो दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस हो गया, बिल्कुल यार नॉर्मल सी की दे दी है, सेंट्रो जैसी की दे दी है बिल्कुल, जिसके अंदर नॉर्मल आपकी मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग आती है, बट वहीं प्रेस्टीज के अंदर ये आप देख सकते हैं फ्लिप की आती है, सेंट्रल लॉकिंग आती है, और एक नहीं भाई दोनों अपनी फ्लिप की आएंगी और सेंट्रल लॉकिंग आएंगी। तो ये डिफरेंस हो गया बहुत बड़ा। अब अगले डिफरेंस की बात करते हैं भाई, इसके अंदर आपको सिस्टम मिल गया, तो सिस्टम के साथ इसके अंदर आपको छः स्पीकर भी मिल जाते हैं, जिसमें कि दो ट्विटर हैं और चार स्पीकर हैं, चारों के चारों डोर के अंदर मिल जाते हैं आपको कुछ इस तरह, ये आप देख सकते हैं। वहीं प्रीमियम के अंदर आपको डोर के अंदर स्पीकर नहीं बट कंसोल मिलता है खाली, और यहाँ पे जो ट्विटर मिलता है, यहाँ पे इलेक्ट ये मिरर्स कंट्रोल करने का ऑप्शन मिलता है। अब अगला ऑप्शन मिरर से ही है, फिर मिरर आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल और फोल्डेबल नहीं मिलता, प्रीमियम है क्योंकि इसके अंदर आपको मैनुअली मिलेगा, आप एडजस्ट कर, कर सकते हैं। बट वहीं प्रीमियम प्रेस्टीज के अंदर आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिरर मिल जाएगा, ये आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। हाँ, फोल्डेबल इसके अंदर इलेक्ट्रिकली नहीं मिलेगा आपको, इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल अपर वेरिएंट के अंदर मिलता है। अब अगले उसमें देखते हैं, यहाँ पे आपको जैसे कि कप होल्डर मिल जाता है, और दूसरी तरफ आपको मैं दिखा देता हूँ, दूसरी तरफ आपको कार्ड होल्डर मिल जाता है यहाँ पर प्रेस्टीज के अंदर। बट वहीं आपको प्रीमियम के अंदर ये दोनों चीज़ मिसिंग मिलेगी, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा, इवन वहाँ पर कप होल्डर भी मिसिंग रहने वाला है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे अपने को U S B U S B नहीं मिलता, और बट यहाँ पे अपने को यू एस बी मिल जाता है और पार्किंग सेंसर्स ऑन ऑफ करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, क्योंकि इसके अंदर फ्रंट पार्किंग सेंसर मिलते हैं। वहीं प्रीमियम के अंदर फ्रंट पार्किंग सेंसर नहीं मिलते, तो ये बटन भी आपको नहीं मिलेगा। तो ये कुछ फीचर्स है। अब बात कर लेते हैं सेफ्टी फीचर क्या। सेफ्टी फीचर दोनों ही वेरिएंट के अंदर बिल्कुल सेम मिलते हैं, जैसे ऑल फोर डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे आपको, छः एयरबैग मिल जाएंगे, टी पी एम एस मिल जाएगा आपको, सारे ही फीचर आपको मिल जाएंगे दोनों ही वेरिएंट के अंदर। तो प्राइसिंग में भी यार काफ़ी डिफरेंस है इन दोनों के। प्राइसिंग मैं बता देता हूँ आपको भाई। इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं अगर प्रीमियम की, तो प्रीमियम आपको पड़ जाती है भाई बे, base model one point five के साथ नौ लाख साठ हज़ार रुपये का इसका एक्स शोरूम कॉस्ट रहने वाला है। रोड आपको पड़ता है दस लाख सतहत्तर हज़ार रुपये। और वहीं प्रेस्टीज की बात करते हैं तो ये आपको दस लाख सत्तर हज़ार रुपये इसका एक्स शोरूम कॉस्ट पड़ने वाला है, जो कि ऑन रोड जाते जाते बारह लाख तीस हज़ार रुपये का पड़ जाता है। ये one point five petrol natural aspirated के रेट बताए मैंने। अगर आप मैं बात करता हूँ वन पॉइंट फोर टर्बो के रेट की, तो ये आपको पड़ती है ग्यारह लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये इसका एक शोरूम कॉस्ट है, जो कि ऑन रोड पड़ती है बारह लाख सतासी हज़ार रुपये की। और वहीं प्रीमियम की प्रेस्टीज की बात करें, यार बड़ा कंफ्यूजिंग है प्रीमियम प्रेस्टीज वगैरह करना, लेकिन हाँ प्रेस्टीज की प्राइसिंग की बात करें तो बारह लाख चालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम कॉस्ट है, जो कि ऑन रोड जाते जाते पड़ जाता है आपको चौदह लाख चौबीस हज़ार रुपये। तो ये वन पॉइंट फोर के मैंने रेट बताया। बट डीजल में जाओगे तो डीजल में भी यार इसके रेट मैं बता देता हूँ आपको। तो डीजल में इसके रेट पड़ेंगे, जैसे प्रीमियम के एक्स शोरूम की बात करते हैं तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार रुपये, जो कि ऑन रोड तेरह लाख दस हज़ार रुपये की पड़ेगी। और वहीं इसकी बात करते हैं तो ये आपको एक्स शोरूम कॉस्ट पड़ेगा बारह लाख साठ हज़ार रुपये, जो कि ऑन रोड चौदह लाख छियालीस हज़ार रुपये की आपको पड़ने वाली है। तो गाइस ये एक वीडियो है, I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं सेकंड रो की। तो सेकंड रो में आपको यहाँ पे इसके अंदर ये आप देख सकते हैं, सेकंड रो में इसके अंदर आपको देख सकते हैं यहाँ पे रियर एसी वेंट के कंट्रोल मिल जाता है कुछ इस तरह, ये देख सकते हैं यहाँ पर। बट वहीं प्रेस्टीज, वहीं प्रीमियम की बात करते हैं तो यहाँ पर भी मिल जाते हैं। ज़्यादा फिर ज़्यादा डिफरेंस नहीं है पीछे, जो मैंने फीचर बताए हैं उन्हीं का डिफरेंस है। हाँ एक डिफरेंस और है सीट के अंदर, ये ये देख सकते हो, ये प्रीमियम लेदराइट इसको कह सकते हो, काफ़ी अच्छा फिट एंड फिनिश या फील है इस सीट का। बट उधर ये इससे एक मॉडल ऊपर होने के बाद भी यहाँ पे सीट्स जो देख सकते हो ना, फैब्रिक दी है, जो कि <coughs> मुझे नहीं पता क्या करा है। बेस मॉडल की सीट ज़्यादा अच्छी है अगर अब मैं बात करता हूँ प्रेस्टीज से। तो गाइज़ ये थी एक वीडियो, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं एक नई वीडियो में। Till then tata bye bye, take care guys.